Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में उज्जैन के गुर्जर प्रतिहारों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोस को लाइक और शेयर करें, ठीक है। और यदि कोई भी सुझाव आप लोगों के पास हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं उज्जैन के गुर्जर प्रतिहार। उज्जैन के गुर्जर प्रतिहारों ने मंडौर से अपना राज्य विस्तार शुरू किया था, ठीक है। तो जो उज्जैन के गुर्जर प्रतिहार हैं उन्होंने मंडौर से अपना राज्य विस्तार शुरू किया था और उनका पूर्वज हरिश्चंद्र नामक ब्राह्मण था, ठीक है। संभव है कि हरिश्चंद्र के समय से ही उसके वंशजों ने अपनी सुविधानुसार राजस्थान, गुजरात, मालवा, कन्नौज आदि क्षेत्रों में बसना शुरू कर दिया था और जब अवसर मिला अपने राज्य भी स्थापित करते चले गए। डॉक्टर ओझा का मत है कि इन प्रतिहारों ने सर्वप्रथम चावड़ा राजपूतों से भीनमाल का राज्य अधिकृत किया और फिर आबू, जालोर आदि क्षेत्रों को जीता। इसके बाद उन्होंने उज्जैन में अपनी राजधानी स्थापित की। कालांतर में उन्होंने कन्नौज के क्षेत्र को अधिकृत कर कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया, परंतु अधिकांश व्यक्तियों के एक जैसे नाम होने तथा शिलालेखों और साहित्यिक रचनाओं में विभिन्न नाम की राजधानियों के एक जैसे नाम होने तथा शिलालेखों और साहित्यिक रचनाओं में विभिन्न नाम की राजधानियों के विवरण से गुर्जर प्रतिहारों का क्रमबद्ध इतिहास जानना बहुत ही कठिन हो गया है। आठवीं शताब्दी के प्रथम चरण में नागभट्ट प्रथम ने उज्जैन में एक नवीन गुर्जर प्रतिहार राजवंश की स्थापना की थी, ठीक है। तो नागभट्ट प्रथम है, इसने उज्जैन में गुर्जर प्रतिहार राजवंश की स्थापना की। ग्वालियर अभिलेख में इस वंश को क्षत्रिय तथा सौमित्री अर्थात लक्ष्मण से उद्भूत हुआ बताया गया है। साहित्यिक कृतियों में उन्हें रघुकुल तिलक तथा रघुवंश मुकुटमणि आदि शब्दों से संबोधित किया गया है। इस शाखा का मूल स्थान राजस्थान था अथवा अवंती, इस पर इतिहासकार एकमत नहीं है, परंतु चूंकि गुर्जर प्रतिहारों का आदि स्थान मारवाड़ रहा है, अतः यह अनुमान तो लगाया जा सकता है कि सभी गुर्जर प्रतिहारों के पूर्वजों का मूल स्थान राजस्थान ही था। कक्कुट और देवराज। नागभट्ट के बाद उसका भतीजा कुकुक सिंहासन पर बैठा। तो नागभट्ट प्रथम के बारे में हम पहले वीडियो बना चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुर्जर प्रतिहारों के बारे में और भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
उसके बारे में हमें अधिक जानकारी नहीं मिलती। तो जो कुकुक है उसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, वह कोई महत्वपूर्ण शासक नहीं था। कक्कुक के बाद उसका छोटा भाई देवराज सिंहासनारूढ़ हुआ। डॉक्टर विमल चंद्र पांडे के अनुसार कुकुक और देवराज दोनों का समय 760 ईस्वी से सात ईस्वी तक निर्धारित किया जा सकता है। ग्वालियर अभिलेख में उसके द्वारा अनेक राजाओं को पराजित करने का उल्लेख है, परंतु साक्ष्यों के अभाव में ये कहना कठिन है कि उसने कौन से राजाओं को पराजित किया और इन युद्धों में उसे क्या लाभ प्राप्त हुआ। अगला शासक है वत्सराज। देवराज के बाद उसका पुत्र वत्सराज उज्जैन के सिंहासन पर बैठा। उसने सात सौ तिरासी ईस्वी से सात सौ पचानवे ईस्वी तक शासन किया। वह अपने समय का एक महत्वाकांक्षी शासक सिद्ध हुआ। उसने भंडी जाति को पराजित करके मध्य राजस्थान पर अपना अधिकार जमाया। इसकी इस विजय की पुष्टि ओसिया अभिलेख और दौलतपुर अभिलेख से होती है। कन्नौज का राज्य जीतने के लिए उसे बंगाल के पाल वंशीय राजा धर्मपाल से युद्ध करना पड़ा। वस्तुतः इस समय कन्नौज पर निर्बल राजा इंद्रायुध राज्य कर रहा था और गुर्जर प्रतिहार तथा पाल दोनों ही कन्नौज का राज्य हथियाना चाहते थे। इस युद्ध में वत्सराज विजयी रहा, जिसकी पुष्टि अभिलेखों से होती है। पालों के विरुद्ध सफलता प्राप्त करने के पश्चात वत्सराज को दक्षिण के राष्ट्रकूट नरेश ध्रुव से लड़ना पड़ा। इस बार वत्सराज बुरी तरह से पराजित हुआ और मरुस्थल में शरण लेनी पड़ी। ध्रुव ने बंगाल के धर्मपाल को भी पराजित किया, परंतु ध्रुव के लौटते ही धर्मपाल ने कन्नौज पर आक्रमण कर दिया। इंद्रायुध को हटाकर चक्रायुध को सिंहासन पर बिठाया। वत्सराज को चुपचाप कन्नौज पर पालों का प्रभुत्व स्वीकार करना पड़ा। ध्रुव के आक्रमण तथा वत्सराज की पराजय से उज्जैन के नवोदित प्रतिहार राजवंश को गहरा धक्का लगा। वत्सराज को अपनी राजधानी जालोर, जिसे ज्वालीपुर भी कहा गया है, ले जानी पड़ी। बहुत से विद्वानों की मान्यता है कि अब उसका राज्य मध्य राजपूताना तक ही सीमित रह गया था। अगला शासक आता है नागभट्ट सेकंड, जो सात सौ पचानवे से 833 ईस्वी तक शासक था। वत्सराज की मृत्यु के बाद उसका पुत्र नागभट्ट द्वितीय गुर्जर प्रतिहारों के सिंहासन पर बैठा। उसने अपने पराक्रम से गुर्जरों की खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित किया तथा राज्य की सीमाओं का विस्तार भी किया।
राष्ट्रकूटों से युद्ध। तो नागभट्ट द्वितीय को भी अपने वंश के शत्रु राष्ट्रकूट वंश के शासक के साथ युद्ध करना पड़ा। युद्ध का मूल कारण उत्तरी भारत में अपनी अपनी सर्वोच्चता स्थापित करना था। संजन ताम्रपत्र, पठारी स्तंभ लेख और रग, रघनपुर ताम्रपत्र से पता चलता है कि इस युद्ध में भी गुर्जर प्रतिहारों को पराजय का सामना करना पड़ा। राष्ट्रकूट नरेश गोविंद तृतीय ने नागभट्ट द्वितीय को परास्त करके खदेड़ दिया। यह युद्ध संभवतः 806 से 808 ईस्वी के मध्य लड़ा गया था। इस युद्ध के बाद कन्नौज के चक्रायुध और बंगाल के धर्मपाल ने भी राष्ट्रकूट नरेश गोविंद तृतीय की दीनता स्वीकार कर ली। कन्नौज विजय। राष्ट्रकूटों से परास्त होने के बाद भी नागभट्ट ने साहस नहीं खोया। वह अपनी शक्ति को संगठित कर उचित अवसर की प्रतीक्षा करने लगा। गोविंद तृतीय काफी वृद्ध हो चुका था और अपने उत्तरी अभियान से वापस लौटने के बाद वह अपने घरेलू समस्याओं में फंस गया। स्थिति को अनुकूल समझकर नागभट्ट द्वितीय ने अपने राज्य की सीमाओं का विस्तार तथा गुर्जर प्रतिहारों की शक्ति को पुनः प्रतिष्ठित करने का निश्चय किया। उसने कन्नौज पर आक्रमण कर दिया और चक्रायुध को परास्त करके कन्नौज राज्य को जीत लिया। इस विजय के बाद कन्नौज गुर्जर प्रतिहारों की नई राजधानी बनाई गई। इस विजय की ख्याति पुनः स्थापित हो गई थी। धर्मपाल की पराजय। चक्रायुध धर्मपाल का आश्रित राजा था, अतः धर्मपाल ने नागभट्ट द्वितीय को सबक सिखाने का निश्चय किया और उसके विरुद्ध युद्ध के लिए चल पड़ा। परंतु घमासान युद्ध में उसे नागभट्ट द्वितीय के हाथों पराजित होकर बंगाल लौटना पड़ा। पालों की पराजय से गुर्जर प्रतिहारों की प्रतिष्ठा और भी अधिक बढ़ गई। जोधपुर अभिलेख से पता चलता है कि यह युद्ध मुदगिरी अर्थात मुंगेर के पास लड़ा गया था, जिसमें मारवाड़ के शासक कक, जो नागभट्ट का सामंत था, ने भाग लिया था। 400 अभिलेख में नागभट्ट के एक अन्य सामंत शंकर गण द्वारा इस युद्ध में भाग लेने का उल्लेख मिलता है। इससे यह भी स्पष्ट हो जाता है कि राजस्थान के बहुत बड़े क्षेत्र पर नागभट्ट सेकंड का अधिकार बना हुआ था। नागभट्ट सेकंड की अन्य विजय देखिएगा। ग्वालियर अभिलेख में नागभट्ट द्वितीय की अन्य विजयों का विवरण भी दिया गया है। इस लेख के अनुसार उसने आन, आनर्त अर्थात उत्तरी काठियावाड़, मालवा, किरात जो हिमाचल प्रदेश का कोई हिस्सा होगा, तुरुष्क पश्चिमी भारत का मुस्लिम राज्य, वत्स कौशाम्बी प्रदेश और मत्स्य पूर्वी राजस्थान के राज्यों पर आक्रमण कर उन पर अधिकार जमाया। परंतु अन्य साक्ष्यों के अभाव में इस अभिलेख को सही मानना उचित नहीं होगा, क्योंकि यदि इस सही ये सही माना जाए तो इसका ये अर्थ हुआ कि नागभट्ट सेकंड के राज्य में संपूर्ण उत्तर प्रदेश, मालवा, गुजरात का कुछ भाग, राजपूताना का विस्तृत भाग और पश्चिमी भारत के कुछ क्षेत्र भी सम्मिलित थे। संभव है कि इन सभी क्षेत्रों पर कुछ समय के लिए उसका राजनीतिक वर्चस्व बना रहा हो। ग्वालियर अभिलेख, प्रबंध कोष और खुमाण रासों से यह पता चलता है कि नागभट्ट द्वितीय ने मुसलमानों को पराजित किया और इसमें उसके चाहमान सामंत गोविंदराज, जिसको कवुक प्रथम भी कहा गया है, गुहिल सामंत खुमाण आदि ने पूरा पूरा सहयोग दिया। संभवतः है सिंध के मुसलमानों की तरफ से नागभट्ट के राज्य के पश्चिमी भाग पर आक्रमण किया गया हो और अपने सामंतों की सहायता से उसने मुस्लिम आक्रमणकारियों को परास्त करके खदेड़ दिया हो। इससे यह पुनः स्पष्ट हो जाता है कि उसके समय तक चौहान और गुहिल वंशी शासक स्वतंत्र शासक न होकर गुर्जर प्रतिहारों के सामंत के रूप में शासन कर रहे थे। नागभट्ट द्वितीय के उत्तराधिकारी देखिएगा। नागभट्ट द्वितीय के बाद उसका पुत्र रामभद्र 833 ईस्वी में कन्नौज के सिंहासन पर बैठा। उसने केवल तीन वर्ष तक राज्य किया और वह अल्प समय भी अशांति, अव्यवस्था और संकट का रहा। संभवतः चंदेलों ने कालिंजर प्रदेश पर और मंडोर के प्रतिहारों ने गुर्जरात्रा प्रदेश पर अधिकार कर अपने को कन्नौज के आधिपत्य से स्वतंत्र कर लिया हो। यद्यपि ग्वालियर प्रशस्ति में लिखा है कि रामभद्र ने अपने सामंतों की सहायता से अपने शत्रुओं का दमन किया, परंतु पालों के अभिलेखों के अनुसार पाल वंशीय देवपाल ने गुर्जर प्रतिहारों को परास्त किया था। भोज प्रथम जो 836 से आठ सौ नवासी ईस्वी में शासक था, ये महत्वपूर्ण शासक है, देखिएगा। रामभद्र के बाद उसका पुत्र 836 ईस्वी में सिंहासन पर बैठा, उसे मिहिर भोज भी कहा गया है। तो मिहिर भोज किसे कहा गया है? भोज प्रथम को। उसने आठ सौ नवासी ईस्वी तक शासन किया। वह अपने वंश का पराक्रमी शासक हुआ। उसने गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य को पुनः संगठित एवं शक्तिशाली बनाया। उसने चंदेलों को परास्त करके बुंदेलखंड पर पुनः गुर्जर प्रतिहारों की सत्ता स्थापित की। रामभद्र के शासनकाल में मंडोर के प्रतिहारों ने गुर्जरत्रा भाग पर अपना अधिकार कर लिया था, परंतु भोज ने अवसर मिलते ही मंडोर के प्रतिहारों को पराजित करके राजपुताना पर पुनः अपना अधिकार कायम कर लिया। इसकी पुष्टि 843 ईस्वी के दौलतपुर लेख तथा प्रतापगढ़ अभिलेख से भी होती है। अन्य साक्ष्यों से यह भी ज्ञात होता है कि राजस्थान के प्रतिहार चौहान तथा गुहिल वंशी शासक मिहिर भोज अर्थात भोज प्रथम के सामंतों के रूप में काम कर रहे थे। हरियाणा, पंजाब, काठियावाड़ तथा मध्य भारत के बहुत से क्षेत्रों पर उसका अधिकार था। मिहिर भोज ने राष्ट्रकूटों से भी युद्ध लड़े। प्रारंभ में मिहिर भोज को नर्मदा नदी तक अपना राज्य विस्तृत करने में सफलता मिली, परंतु फिर राष्ट्रकूटों के गुजरात के सामंत ध्रुव द्वितीय ने मिहिर भोज को परास्त कर दिया था। ठीक है, भोज ने पुनः आक्रमण किया। गुर्जर प्रतिहारों के अभिलेखों के अनुसार भोज विजयी रहा और राष्ट्रकूटों के अभिलेखों के अनुसार राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय विजयी रहा। ऐसा प्रतीत होता है कि अवंती के प्रदेश को लेकर दोनों पक्षों के मध्य संघर्ष जारी रहा, जिससे कभी इस पक्ष की और कभी उस पक्ष की जय पराजय होती रही। इसी प्रकार पाल वंशीय शासकों के साथ भी मिहिर भोज का संघर्ष चलता रहा और इस संघर्ष में भी कभी किसी पक्ष की तो कभी किसी पक्ष को सफलता मिलती रही। जहाँ तक राजस्थान का संबंध है, यह निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि मिहिर भोज यहाँ के अधिकांश भूभाग पर अपनी सत्ता को बनाए रखने में कामयाब रहा। इसमें कोई संदेह नहीं है कि वह अपने वंश का ही नहीं अपितु भारतीय इतिहास के प्रतापी शासकों में से एक था और उसने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की। उसके पराक्रम से आतंकित मुसलमानों ने दक्षिणी अथवा पूर्व में अपना राज्य विस्तार करने का साहस नहीं किया। अगला शासक आता है भोज द्वितीय, जो 910 से 913 ईस्वी में शासक था। मिहिर भोज के बाद उसका पुत्र महेंद्रपाल 885 ईस्वी के आसपास सिंहासन पर बैठा। उसने 908 ईस्वी तक शासन किया। उसने गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य की यथास्थिति को बनाए रखा। उसके समय का अंतिम अभिलेख 907 ईस्वी का मिलता है। उसकी मृत्यु के बाद गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य में संभवतः उत्तराधिकार युद्ध लड़ा गया था। महेंद्रपाल के दो पुत्रों भोज द्वितीय और महिपाल द्वितीय का उल्लेख मिलता है। तो महेंद्रपाल के दो पुत्र कौन से थे? भोज द्वितीय और महिपाल प्रथम। वस्तुतः एक लेख में महेंद्रपाल और देह नागा देवी के पुत्र भोज द्वितीय का उल्लेख मिलता है, परंतु इसमें महिपाल का उल्लेख नहीं है, जबकि अन्य स्थान पर महेंद्रपाल और मही देवी के पुत्र महिपाल का उल्लेख है, परंतु इसमें भोज का उल्लेख नहीं है। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि महेंद्रपाल के दो पुत्र थे, भोज और महिपाल, और दोनों के मध्य सिंहासन प्राप्ति के लिए संघर्ष हुआ था। इस संघर्ष में भोज द्वितीय सफल रहा और वह कन्नौज का शासक बना। उत्तराधिकारी संघर्ष में भोज को अपने सामंत चेदी नरेश कोकल देव प्रथम से महत्वपूर्ण सहयोग मिला था। इसकी पुष्टि कोकल देव के बिलहरी अभिलेख से होती है, परंतु भोज द्वितीय अधिक समय तक अपने उत्तराधिकार की सुरक्षा नहीं कर पाया। परास्त महिपाल अपनी शक्ति को संगठित करने में लगा हुआ था। सौभाग्यवश उसे चंदेल नरेश हर्षदेव का समर्थन मिल गया। दूसरी तरफ भोज का मुख्य समर्थक कोकल देव मर चुका था, अतः इस बार महिपाल का पलड़ा भारी रहा। उसने भोज को पराजित करके कन्नौज पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार केवल दो या तीन वर्ष तक राज्य करने के बाद भोज द्वितीय का सितारा भी अस्त हो जाता है।
महिपाल प्रथम और उसके उत्तराधिकारी। 913 ईस्वी के आसपास भोज द्वितीय को परास्त करके महिपाल सिंहासन पर बैठा। उसे विनायक पाल और हेरम्ब पाल भी कहा जाता था। सिंहासन पर बैठते ही उसे राष्ट्रकूट नरेश इंद्र तृतीय के आक्रमण का सामना करना पड़ा। राष्ट्रकूटों ने उज्जैन पर अधिकार करने के बाद कन्नौज पर आक्रमण कर उसे नष्ट भ्रष्ट कर डाला। महिपाल परास्त होकर राजधानी से भाग खड़ा हुआ। राष्ट्रकूटों की वापसी के बाद वह कन्नौज लौट आया और उसने अपने राज्य के सभी क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। डॉक्टर मजूमदार का मत है कि इस काम में उसे चंदेल नरेश हर्ष से महत्वपूर्ण सहयोग मिला था। राजशेखर ने अपने आश्रयदाता महिपाल की बहुत सी विजयों का उल्लेख किया है। संभव है कि राष्ट्रकूट नरेश इंद्र तृतीय की मृत्यु के बाद उसके अयोग्य एवं निर्बल उत्तराधिकारियों के समय में उसने दक्षिण के कुछ राजाओं को पराजित किया हो। महिपाल के बाद उसका पुत्र महेंद्रपाल द्वितीय सिंहासन पर बैठता है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह दो तीन वर्ष ही शासन कर पाया। उसके बाद देवपाल शासक बना। ये दोनों शासक कमजोर निकले और चंदेल नरेश यशोवर्मन ने गुर्जरों के कई क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। बाद के गुर्जर शासकों के समय में कन्नौज की शक्ति धीरे धीरे कमजोर होती गई। देवपाल के पोते राज्यपाल के समय में महमूद गजनवी ने कन्नौज पर चढ़ाई कर उसे और भी अधिक निर्बल बना दिया। एक हजार तिरानवे ईस्वी के आसपास चंद्रदेव गहड़वाल ने प्रतिहारों से कन्नौज छीनकर उसके स्वतंत्र राजनीतिक अस्तित्व को समाप्त कर दिया। इसके बाद हमें प्रतिहारों का उल्लेख गहड़वालों, राष्ट्र राठौड़ों और चौहानों के सामंतों के रूप में मिलता है। देवपाल के समय से ही गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी सामंत स्वतंत्र बनने के प्रयास में लग गए थे और आगे चलकर उन्हें गुर्जरों के प्रभुत्व से स्वतंत्रता स्वतंत्र हो जाने में सफलता भी मिल गई थी। मध्यकाल शौर्य और पराक्रम का युग था। जब तक गुर्जरों में साहसी एवं पराक्रमी शासक उत्पन्न होते रहे, उनका राज्य विस्तृत होता गया। प्रारंभ में मंडौर के प्रतिहारों में नागभट्ट, सिल्लुक, बाउक आदि पराक्रमी शासक हुए और उन्होंने अपने राज्य को शक्तिशाली ही नहीं बनाया, अपितु उसका विस्तार भी किया। उज्जैन, कन्नौज के प्रतिहारों में भी अनेक प्रतिभाशाली शासक हुए और हर्ष की मृत्यु के बाद रिक्त केंद्रीय शक्ति को हथियाने के लिए बंगाल के पालों तथा दक्षिण के राष्ट्रकूटों के साथ त्रिपक्षीय संघर्ष में कूद पड़े और कई बार उन्हें महत्वपूर्ण सफलताएं भी मिली। उन्होंने लगभग समूचे राजस्थान को अपने अधिकार में बनाए रखा और गुहिल, राठौड़, चौहान तथा भाटी सभी को गुर्जर प्रतिहारों का सामंत बनकर शासन करने के लिए विवश होना पड़ा। परंतु गुर्जरों की केंद्रीय शक्ति के निर्बल पड़ते ही उनके राजस्थानी सामंतों ने उनके आधिपत्यों की बेड़ियों को काटकर अपने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए। जिस राजस्थान की भूमि में उनका उदय हुआ था, उसी राजस्थान को वे हमेशा के लिए अपने नियंत्रण में नहीं रख पाए। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने उज्जैन के गुर्जर प्रतिहारों के बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार बड़ा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, तो आप वीडियो को ध्यान से देखें और बार-बार देखें और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।